प्रेलिम स्पेशल डेली करेंट डोज में आप सबूं का स्वागत है। अवस्थिती आप मैप के माध्यम से देखेंगे ये टाइगर रिजर्व है ये वर्तमान आंधर प्रदेश में है। जानकारियों पर ध्यान दें तो ये भारत में वर्तमान का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व में से एक है। फ्रेंड्स ये वर्तमान में नला माला पहाडी के अंतरगत आता है। इसके आसपास का जो छेत्र है वो इसी पहाडी पर इस्थित है। यहां से कृष्णा नदी होकर गुजरती है। कृष्णा नदी जो यहां से होकर गुजरती है लगभग 130 किलोमीटर के आसपास है। इस चेत्र को नेशनल टाइगर रिजर्व के चेत्र के रूप में 1978 में अधिसूचीत किया गया था। 1983 में इसे एक टाइगर कंजर्व चेत्र के रूप में घोशित किया गया था। तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे। इसका नाम 1922 में परिवर्तित करके राजियु गांधी वन्नेजु अभ्यरन कर दिया गया था यहाँ पर सिर्फ टाइगर नहीं रहते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर दूसरे अन्य जानवर जैसे की बंगाल टाइगर तेंद्वा चित्तिदार बिल्ली पैंगोलीन मगर इंडियन रोक पाइथन इत्यादी भी पाये जाते हैं तो इन जानकारियों को भी आप याद रखेंगे हमारी discussion का दूसरा topic पंपा नदी के बारे में हैं पंपा नदी के बारे में सबसे पहले आप यही जानेंगे कि यह केरल में इस्थित है आप इस नदी को देख सकते हैं यह केरल में यहाँ पर यह है इसकी उत्पत्ती और बाकी सारी जानकारियों को हम एकिक करके देखते हैं लेकिन इसके महत्तपुन जानकारियों में जिसे आपको याद रखना है वो ये कि ये केरल की तीसरी सबसे बड़ी नदी है पहली सबसे बड़ी नदी पेरियार नदी है और दूसरा भरत पूजा नदी है पंबा नदी ही वो नदी है जिसके किनारे में सबरिमाला मंदिर अवस्थित है 2017-18 में काफी चर्चा में थी इसलिए इसे आप ध्यान रखेंगे इसे दो अन्य नामों से जैसे की दक्षनी भागिरती और बारिस नदी के नाम से भी जाना जाता है इसकी उत्पत्ती पस्चमी घाट के अंतरगत पीरू-मेदू पहाडी से होता है और ये पस्चम की ओर भहते हुए बेमनाड जील में जाकर मिल जाती है ये बेमनाड जील है इसे आप देख सकते हैं हमारे डिस्कसन का तीसरा टॉपिक एस्टोजन परियोजना के बारे में है फ्रेंड्स हलांकि ये परियोजना भारत ये परियोजना नहीं है ये अमेरिका में सुरू करी किया गया एक परियोजना है लेकिन ये बहुत अलग है बाकी परियोजनाओं से इसलिए आपसे पूछा जा सकता है आप ध्यान रखेंगे यदि हम बात करें स्टोजन परियोजना का तो ये एक ऐसी परियोजना है जिसके अंतरगत जो सिक्छाविद होते हैं वे अपने वनसावली प्रनाली को जान सकते हैं कहने का मतलब है कि आप यदि खगोल विद हैं आप खगोल के छेतर में अध्यान कर रहे हैं और आपको इस छेतर में इतना पढ़ाई करना है कि आपको डोक्टरेट की उपाधी दी जाए तो आप उस क्रम के दोरान आपके पु प्रियोजना को किसके द्वारा सुरू किया गया है तो आप याद रखेंगे अमेरिकन एस्ट्रोनोमिकल सोसाइटी और इसी के एक संस्थान खगोल विज्ञान विभाग या फिर प्रभाग के द्वारा इसे सुरू किया गया है यदि आपको इससे संबन्दित प्रश्न प पुरू में थे उनके बारे में जानकारियां इकठा कर सकें जान सकें इसे किसके द्वारा सुरू किया गया है इसे भी आपको पूछा जा सकता है तो आप इसे ध्यान रखेंगे हमारे डिस्कसन का चौथा टोपिक जो है वो वैस्विक टाइगर डे के बारे में है यानकि ग्लोबल टाइगर डे वैस्विक बाग दिवस के बारे में है इस्टेट PCS या फिर जो वन लाइनर कोस्चन एक्जाम में पूछे जाते हैं उसमें आपको सीधा सीधा पूछा जा सकता है कि वैस्विक टाइगर डिवस किस तीन को मनाया जाता है ये तो आपको याद होगा 29 जुलाई लेकिन इससे जुड़े हुए अन्य बहुत सारी जानकारिया है जो आपको स्टेट PCS और UPSC दोनों में पूछा जा सकता है तो सबसे पहले फ्रेंस इस दिवस को मनानी की सुरुआत कब से की गई थी 2010 से जब रूस के सेंट पीटर्स बर्ग में एक आयोजन किया गया था टाइगर समिट उसके बाद घोशित किया गया कि इसके बाद से लागातार 29 जुलाई को टाइगर दिवस के रूप में मनाया जाएगा यदि इसके कुछ अन्य महत्तरपुन बातों पर ध्यान दे तो वर्तमान में भारत में इनकी कुल संख्या 2960 है जो की पूरी द यदि हम बात करें भारत में कौन से वो राज्ये हैं जहां पर सबसे ज़्यादा बागों की आबादी है तो मध्यप्रदेश में लगभग 526 सबसे ज़्यादा दूसरा 524 यानि कि केवल दो करनाटक में हैं उसके बाद उत्राखन में 442 हैं आप इन तीनों राज्यों के ना ही देखी गई है लेकिन इसके अलावा बागी जितने भी राज्ये हैं उरिशा को छोड़कर वहाँ पर टाइगर की संख्या में साकारात्मक ब्रिध्धी देखी गई है उरिशा में ना तो बागों की संख्या बढ़ी है ना ही घटी है यदि हम बात करें उस टाइगर में Tiger यानि कि बाग हैं तो वो बाग पेच बाग अभ्यरन जो कि मध्य प्रदेश में है वहां पर है ऐसा ही एक और साकारात्मक सुधार प्राप्त करने वाला Tiger अभ्यरन जो है रिजर्ब जो है वो तामिलाडू का सत्यमंगलम tiger reserve है तो इसे आप ध्यान रखेंगे इससे जुड़े हुए अन्य महत्तपुन बातों में यदि हम ध्यान दें तो friends जो जन गन्ना किया जाता है बागों की संख्या को देखने के लिए वो हर चार साल में एक बार किया जाता है आप चार साल में एक बार की इस सीमा को याद रखेंगे यानि कि पिछला जो जन संख्या का गन्ना किया गया था वो 2018 में किया गया था उससे पहले 2014 में अगला जो किया जाएगा वो 2022 में किया जाएगा इसे आप याद रखेंगे इसे किसके द्वारा किया जाता है तो हर चार साल में National Tiger Conservation Authority यानि कि राश्ट बाग संरक्षन प्राधीकरन के द्वारा किया जाता है और इसमें जो बाकी राज्यों की सरकारी होती है या फिर राज्यों के वन विभाग होते हैं और इससे जुड़े हैं बहुत सारे ऐसे संस्थान होते हैं उन सब के सहयोग से इसे पूरा किया जाता है आपको जो याद रखना है वो National Tiger Conservation Authority का नाम याद रखना है यदि हम बात करें कि ये जो संख्या लागातार बढ़ रही है उसके लिए क्या प्रयास किये गए हैं तो आप इसके लिए याद रखेंगे कि भारत में जो प्रस्ण में लगभग 50 Tiger Reserve हैं अभी हमने कुछ दिन पहले देखा था कि उत्तर प्रदेश में दो ऐसे छेत्रों को फिर से Tiger Reserve घोशित करने के लिए कारे सुरू कर दिया गया है आप उसका नाम आपको याद है तो comment करके बताएंगे यदि आपको नहीं है तो हम इसको आपको पिछले next जो हमारा discussion होगा उसके अंतरगत आपको हम लोग बताने की कोसिस करेंगे तो ये तो पहली जानकारी थी जो पूछा जा चुका है पूछा जा सकता है आप ध्यान रखें इसी प्रकार से एक M strip नामक प्रस्न भी पूछा गया था UPSC के द्वारा I think ये 2017 में पूछा गया था तो इसे आप देख लेंगे M strip जो है वो एक ऐसी तकनीक है जिसके माध्यम से वन रकषकों के द्वारा monitoring किया जाता है mobile के माध्यम से कि किसी छतर में बागों की संख्या क्या है ये एक प्रकार का application है एक प्रकार का ऐसा एक प्रकार का ऐसा टक्नीक है जिसके माध्यम से टाइगर की संख्या को आखने की कोशिस किजाती है इसलिए इसे लूंज किया गया था किसके द्वारा लूंज किया गया था तो National Tiger Conservation Authority के द्वारा तो ये दो अबहत तपुन जानकारिया थी अगला, 2010 में जब टाइगर को कंजर्व करने के लिए कारेक्रम का आयोजन किया गया था, उस समय कुल 13 ऐसे बाग पाए जाने वाले देश उस कारेक्रम में सामिल थे, उनके जो नेता थे, उन्होंने एक कारेक्रम की घोशना की थी, एक नारे की घोशना की थी, T क्रोस्टू, यानि कि टाइगर की जितनी भी जनसंख्या है 2010 में, उनकी संख्या को दोगुना किया जाए, इसलिए T क्रोस्टू नारा दिया गया था, तो आपको पूछा जाएगा कि T क्रोस्टू किस से जुड़ा हुआ है, तो आप कहेंगे ये टाइगर कंजर्वेशन से जुड़ा इसलिए बागों की संख्या को बढ़ाने के लिए एक वैसिक मंच प्रदान करके उन पर जो भी वारतालाब किया जा सकता है, जो भी बात विचार को साझा किया जा सकता है, इसकी सुरुवात की गई थे, तो आपको ये पूछा जा सकता है कि Global Tiger Initiative किसके द्वारा शुरू किय गया था, तो ये विस्व बैंक के द्वारा शुरू किया गया था, इसे आपको याद रखना है, पांचवा, Global Tiger Initiative जो की विस्व बैंक का एक कारिकरम है, इस पहल को Global Tiger Initiative के एक संस्थागत रूप को लागू करने के लिए एक संस्थान के रूप में इस्थापित किया गया था तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे, और अब तक इस कारिकरम से Global Tiger Forum, Global Snow Leopard, Ecosystem Protection Program ये कारिकरम चलाए गये हैं और इन कारिकरमों को संथ रूप से चला करके पूरे विश्व में जो 13 ऐसे देश हैं जहांपर Tiger पाए जाते हैं, वहाँ पर बागों की संख्या को बढ़ाने की इस दिसा में कारिय किये जा रहे हैं, तो आप इसे ध्यान रखें, हमारे डिसकुसन का पांचवा टोपिक Green AG परियोजना के बारे में हैं, फ्रेंड्स, Green AG परियोजना को सिंपल भासा में आप ऐसे समझे कि ये एक ऐसी परियोजना है जिसके माध्यम से भारत में बहुत सार ऐसे खेती की पधती है, जो पारंपरिक रूप से की जाती है, और उस पर किसी प्रकार की ज़्यादा टक्निकों का उपयोग किये बीना अच्छी खासी उत्पादक्ता प्राप्त की जाती है, तो उसी चीज को बढ़ावा देने के लिए जो कारेकरम सुरू किया गया है, उ किसी भी प्रकार से उत्सर्जन, जो अलग अलब प्रकार से उत्सर्जन होते हैं, जिससे प्रियावरन को नुक्सान होता है, उसको कम करने की दिसा में और सबहनिय क्रिसी पधती को बढ़ावा देने के लिए मिजोरम में इसकी सुरूआत कर दी गई है, हलांकि इस कारेकरम को भारत के पाँच राज्यों में पाइलट प्रोजेक्ट के रूप में सुरू किया गया है, लेकिन सबसे पहले इसकी सुरूआत कहां की गई है, मिजोरम में, जो चार अन्य राज्ये हैं, जहां पे ग्रीन एजी परियोजना को सुरू की गई है, वो राजिस्थान, मध्य प्रदेश, ओरिसा और उत्राखंड है, इने चारो राज्यों और मिजोरम, इसको आपको याद रखना है, आपको ये भी पूछा जा सकता है कि ग्रीन एजी परियोजना किस से जूड़ी है, तो आप कहेंगे ये जो भारत में बहुत साय ऐसे परंपरागत क्रिसी पधती है उसको संरक्षित करने के लिए किंदर सरकार के द्वारा सुरू किया गया एक कारिकरम है, इस परियोजना के लिए पैसा कहा से आ रहा है, तो फ्रेंड्स, ग्लोबल इन्वार्मेंट फैसिलिटी यानि कि GEF, वैस्विक परियावरन सुमीधा के माध्यम से इस कारिकरम के अं परियावरन का संस्थान है, और भारत के केंदरी मंत्राले, वन और जलवायू परिवर्तन मंत्राले, इन दोनों के द्वारा मिलकर, यानि कि FAO और भारत के परियावरन मंत्राले, दोनों के द्वारा मिलकर इस कारिकरम को लागू किया जा रहा है, इसके लिए एक अलग से क गठन किया गया है, जो क्रिसी और सहकारिता एम, क्रिसी कल्यान विभाग के अंतरगत रहकर इसको लागू कराने का कारे करेगा, तो इसे आप ध्यान रखेंगे, जैसे मैंने आपको बताया कि इसका मुख्य उदेश यही है, कि भारत में जो क्रिसी की विविधता है, जै अधतियों को एक इकरित रूप से संचालन करते हुए, जो अलग-अलग खेती के प्रकार हैं, उसको प्रोटेक्ट किया जाए, फ्रेंट से इसलिए जरूरी है, क्योंकि केरला के अंतरकत आपने सुना होगा, कि एक प्रकार की खेती की जाती है, वो धान की खेती होती है, औ और उस धान की खेती को लवनिये जल में किया जाता है, और उसके जो धान होते हैं, उसके जो चावल आते हैं, वो लवनिये नहीं होते हैं, खारा नहीं होते हैं, इसलिए आप इसे कहेंगे कि ये भारत की एक अलग सी पधती है, ऐसे ही, असम में जो आपातानी जन जाती है उनके द्वारा ऐसी खेती की जाती है जो यदी एक प्रकार से खेतों में बार आ भी जाए तो उस धान के खेत को नुक्सान नहीं होता है तो इस प्रकार की यदी resilience खेती है भारत में तो उसको संरक्षित करने की आउ सकता है आप इस बात को भी जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे दवा के उत्पाद है जिनको यदी संरक्षित किया जाए तो इससे कितना फैदा हो सकता है जब हम आज पूरा विस कोरोना वाइरस के दवा ढूंडने के लिए कारे कर रहे हैं उसी दिसा में रामदेव बाबा का जो पतंजल बलकि लोगों को रोजगार भी मिलेगा तो इसी के उदेश्य से इस कारे करम को सुरू किया गया है आपको ये पूछा जा सकता है कि इस कारे करम को कब तक लागू किया जाएगा मतलब कब तक ये कारे करम बना रहेगा तो 2026 तक ये कारे करम बना रहेगा इसे आपको ध्या नहीं है यहां और थोरंग तलांग वन्यजू अभेरन इन दोनों छेत्रों में भी इसे लागू किया जाएगा इन दोनों छेत्रों को भी चैनित किया गया है इस कारेक्रम को लागू करने के लिए तो आप इसे भी ध्यान रखेंगे हमारे डिसकुशन का अगला जो टॉपिक है वो pre-pack के बारे में pre-pack किस से जुड़ा हुआ है ऐसा करके आपको UPSC प्रशन पूछ सकती है तो friends आप याद रखेंगे pre-pack जो है वो दिवालियापन, insolvency और bankruptcy court जो भारत में बैंकों के जो संस्थान होते हैं उनको दिवालिया होने से बचाने के लिए या फिर regulate करने के लिए जो बनाया गया था 2016 में कानून उसी के अंतरगत ये pre-pack है कहने का मतलब ये है इसे आसान भासा में आप ऐसे समझें मान लेते हैं कि कोई company है वो उस company ने अपने कुछ निवेसकों के सहयोग से और कुछ लोगों से loan लेने के बाद एक company को सुरू की थे कुछ समय के बाद ऐसा होता है कि ये company आप प्रोफिट में नहीं जाती है तो जो निवेसक हैं वो क्या कहेंगे कि भाया आप हमको पैसा दे दो आप company अच्छा से नहीं चला पा रहे हो या फिर जिन बैंकों से इस company ने loan लिया है वो bank भी तो कहेंगे न आपका पैसा NPA में जा रहा है आप loan का चुकता नहीं कर रहे हैं तो आप क्या करें हमको अपना पैसा उधार मतलब देना सुरू करें और इसके लिए दबाव बनाना सुरू करेंगे इन सब चक्करों में क्या होगा उस company का और ज्यादा नुकसान होने लगेगा ना तो वो company अपने उत्पादन को आगे बढ़ा पाएगी ना ही वो profit में जाने के लिए कोई कदम उठा पाएगी तो फिर क्या किया जाता था पहले कि इस company को निलाम करने के छत्र में कारे किया जाना सुरू किया जाए यानि कि किया किया जाएगा इसको कुछ छूटे दी जाएंगे जैसे कि बैंकों को कहा जाएगा कि भाया आप किचिर किचिर मत करो पैसा मत मांगो अभी कुछ समय के लिए जो निवेशक हैं उन निवेशकों को कहा जाएगा कि आप उस company में कुछ share खरीद लो और उस company की कुछ हिस्सेदारी रखो और आप company को बढ़ाने के छतर में कारे करो उस company को परिशान मत करो ऐसे बहुत सारे कारे किये जा सकते हैं यदि ऐसा किया जाएगा तो वो company को अपने आपको फिर से boost करने का grow करने का मौका मिल जाएगा और यदि ऐसा होता है ऐसे मौके दिये जाते हैं तो उसे ही pre-pack कहा गया है इसे आप आसान भासा में यदि आपने समझ लिया तो अब इससे संबंदित कुछ भी statement आपको पूछा जाता है आप इसे उत्तर देने में सक्षम हो पाएंगे यदि आपको ये पूछा जाता है कि pre-pack जो है वो किस से जुड़ा हुआ है तो आप कहेंगे insolvency and bankruptcy code यानि कि दिवाला और दिवालियापन सहीता से जुड़ा हुआ है इसको लागू करने के लिए वर्तमान में एक कमीटी का गठन किया गया है इसलिए ये news में था तो इसे आप ध्यान रखेंगे एक अन्यबाद जो pre-pack लागू किया जाएगा उसको 90 दिनों के अंदर अंदर पूरा करना है मतलब लागू कर दिया जाएगा और देखा जाएगा कि वो company 90 दिन के अंदर अंदर boost कर रही है कि ने उसके विकास में बृत्धी हुई है कि ने इन सब को देखा जाएगा उसके बाद फिर लेंदारों को कहा जाएगा कि जाओ आप आपको निलाम करना है या फिर जो करना है आप कर सकता है यह 90 दिनों के बाद कहा जाएगा तो यह 90 दिन की सीमा को भी आपको याद रखना है अब कुछ इसी से जुड़े हुए हमारे MCQ है उसे आप फटा-फट देख लें क्या कहता है कि नागार्जू सागर स्री सिलम स्पीकर मामला 2016 जो था वो किस से जुड़ा हुआ है तो फ्रेंड्स आप याद रखेंगे यह राज्यपाल के विवेकाधीन शक्ति से संबंदित है मतलब इस मामले में जो कोड थी उसने कहा था कि जो राज्यपाल है उनको इतना विवेकाधीन सक्ति है कि वो विधान सभा के कारे को आहूत कर सकते हैं उसको स्थगीत कर सकते हैं या फिर उसको भंग कर सकते हैं ऐसा आदेश दिया गया था कौन से मामले में नबाम रेबिया और बामंग फ्लेक्सी बना डिप्टी स्पीकर के मामले में तो इसे आप याद रखेंगे यह इसलिए नियूज में है क् कि अभी आप राजिस्थान के मामले को देख रहे हैं कि कैसा वहाँ पर राज्यपाल जो है वो सदन को सुरू करने या फिर नहीं करने से संबंधित क्या प्रक्रिया चल रही है आप जान रहे हैं जो आप से पूछा जा सकता है वो यह हो सकता है तो आप इसे ध्यान रखेंग एक अन्य प्रस्म जो है वो एक तरफ जो समाचारों में रहने वाले छेत्रम के नाम दिये गए हैं दूसरे तरफ उससे संबंधित देश के नाम दिये गए हैं आपको ऐसा प्रस्म UPSC लागातार पूछ रही है आप ध्यान रखेंगे हमने इसे संबंधित कुछ topic पर discussion किया भी है और जो news में हैं वो हम आपके लिए लेकर आए हैं तो आप ध्यान रखेंगे ये पहला क्या करता है सही जोडों को आपको पहचान करना है पहला करता है ओका वांगो डेल्टा ये बताता है इथोपिया में है हमने पिछला discussion में इसे किया था ये तो बोथस्वाना में है न तो इसलिए पहला गलत हो जाता है दूसरा दाफूर ये बताता है सूडान में है बिल्कुल सही है आप याद रखेंगे दाफूर जो है वो सूडान में है कहाँ पर है मैं मैप के मादम से दिखाता हूँ बंदर अबास इरान में है ये बिल्कुल सही है इस question का answer option C होगा तो इसे आप ध्यान रखेंगे अगर हम बात करें दाफूर का हलाकि हम लोगोंने ओका वांगो डेल्टा बोथस्वाना में है इसे देख चुके हैं आप पिछला discussion जाकर देख सकते हैं दाफूर को आप देखें ये सुडान है यहाँ पर लाल सागर है अब आपको दिमाग में बैट गया होगा कि ये कहा है इधर इथोफिया है इधर इट्रिया है इधर साउथ सुडान का छेतर है इधर केनिया है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कोंगो है ये सब आप इधर दाफूर कहा है यह सुडान में है सूथ सुडान कहेगा तब लाफ सुडान यहां पर है तो इसे आप ध्यान रखेंगे यदि हम बात करें बंदर अबास का तो friends यह ओमान है यदि इधर UAE है ओमान का एक हिस्सा यहाँ पर भी है इसे आप देख सकते हैं इरान यहाँ पर है इधर Gulf of Oman है और इस हिस्से में मतलब यह Persian Gulf है इन दोनों को जो जोडने वाला च्छतर है वो state of हॉर्मूज कहा जाता है और इरान में बंदर अबास यहाँ है इसे आप देख सकते हैं इसे से जुड़ा हुआ एक अन्यप्रस्ण जो हमने अपने पिछले discussion में दिया था blue poppy इसको हिंदी में आपको पूछा जा सकता है blue khas khas क्या होता है तो यह कहता है कि इसके बारे में निमलखित कत्नों पर विचार करें तीन कत्न दिये गए हैं सही कत्न की पाचान करनी है पहला कत्न कहता है इसे हिमालई फूलों की रानी माना जाता है बिल्कुल सही है हम लोगों ने अपने पिछले डिसकसन में देखा था आगे करता है कि यह कुमाऊ कस्मीर तक लगभग तीन हजार से लेकर पांच जार की मीटर की उचाई में पाये जाता है यह जानकारी भी बिल्कुल सही है आगे करता है यह फूनों के पौधे की एक प्रजाती है, जिसमें से अफीम और खस-खस दोनों प्राप्त होते हैं, यह मुल्यवान सजावटी पौधा भी है, इसमें सब कुछ तो ठीक है, लेकिन यह अफीम, यानि कि जो नसीला पदार्थ है, उस प्रकार से कारी नहीं करता है, यह खस- जो होता था, वो एक प्रकार का पेपदार्थ होता था, जिसको मुख्य रूप से कुमाओ के छतर में, यानि कि कस्मीर के छतर में और हिमाचल प्रदेश उत्राखन के छतर में, जब लोग महमान आते थे तो वहाँ पर पिलाया जाता था, तो यह ब्लू पोपी से ही बना हो जाता है, option B इसका सही आंसर होगा, आप इसे ध्यान रखेंगे, तो friends यह हमारा आज का discussion था, काफी लंबा हो चुका है, I hope आपको अच्छा लगा होगा, हम आज अपने discussion को यही रोगते हैं, आप हमारे साथ बने रहिए, discussion का PDF आपको description box में दिया हुआ है, उसको download करके आप दो से तीन बार revise करें, निश्चित रूप से आप बहतर result देंगे, thank you, thank you very much